दोस्तों दुनिया अजब गजब तगा की चीजों से भरी पड़ी है हम सभी जानते हैं कि ये दुनिया अज़ीब चीजों से भरी है जिसके बारे में हमको भी नहीं पता होता आपने अभी तक पक्षियों या जनवरों को अंड़े देते हुए देखा या सुना होगा मगर कि आपने कभी सपने में भी या सोचा है कि कोई पहाड की चटान भी अंड़ा दे सकती है जी हाँ चीन दुनिया का एक ऐसा देश है जो अपने अदबुत चीजों के लिए दुनिया में पचान रखता है यहां हर गली में कुछ ना कुछ अजीब चीज़े देखने को मिल जाती है हर एक देश में कुछ ऐसी चीज़े होती है जो किसी भी देश से मेल नहीं खाती ऐसे ही चीन से एक अजीब चीज़ के बारे में पता चला है जो आपको हैरान करने के लिए कापी है चीन के दक्षिव पच्छिम के गोवर परांत में अस्थित इस चटान के उचाई करीब 20 मीटर और लंबाए 6 मीटर है इस चटान को चीन में चंदन या के नम से जना जाता है इस चटान का रंग काला है और यह हर 30 साल में अंडे क्याकार करूप में पत्थर गिराती है ये अपनी इस बात को लेकर या देश में पूरे वीशों में चर्चा का केंदर बना हुआ है ये चीकेर अंडे पहले तो एक कवच में होते है और चटान इनको सेती है लेकिन कुछ दिन बाद ये अंडे सता पर गिर जाते हैं इस चटान ने बड़े-बड़े बिग्यानिकों का भी दिमाग हिला कर रख दिया है इस चटान का नाम चंदन न्या है हिंदी में इसका मतलब है अंडा देने वाला पत्थर इन पत्थरों से निकले अंडों को अस्थानियों लोग खूसी का प्रतीक मानते है ये अंडे जब चबिन पर गिरते हैं तो गाउवाले इने अपने घर ले जाते हैं ये एक काली और ठंडी चटान है जो कई छेतरों में आमतर पर मिल जाती है लेकिन इसके अंडे देने की खबर आज तब समझत विश्व में एक चर्चा का केंदर बनी है ऐसे यानों की खबरों के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें